दोस्तों, आज हम जानेंगे Kotak Mahindra bank saving account के बारे में। दोस्तों, Kotak Mahindra Bank में बहुत सारे Saving account वेरिएंट है, लेकिन आज हम जानेंगे Kotak Mahindra Bank का eight one one zero balance saving account और रेगुलर Saving account के बारे में, जो सभी लोग ओपन करते हैं। दोस्तों, Kotak eight one one saving account की ओपनिंग फीस यानी अकाउंट ओपनिंग फीस जीरो है, यानी फ्री है, कोई भी चार्जेस नहीं है अकाउंट ओपन करने के लिए। Then eight one one saving account एक zero balance Saving account है, इसलिए एवरेज मंथली बैलेंस जीरो है, यानी कोई भी बैलेंस मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं है। Zero balance होने पर भी कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। ये कोई माइनर या लिमिटेड Saving account नहीं है, ये eight one one zero balance saving account एक रेगुलर Saving account है। Then इस अकाउंट में आपको वर्चुअल Debit Card मिलेगा, यानी ये जो वर्चुअल Debit Card है ये फ्री है, वर्चुअल Debit Card का कोई भी चार्जेस नहीं है। तो आप अगर आप वर्चुअल कार्ड से मैनेज कर सकते हैं तो आपको फिजिकल कार्ड लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप वर्चुअल कार्ड से सभी आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन एंड सभी पेमेंट कर सकते हैं। Then internet banking and mobile banking के through N E F T, R T G S, I M P S के थ्रू अगर आप ट्रांजेक्शन करेंगे तो कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। ऑनलाइन मनी ट्रांसफ़र में कोई भी चार्जेस नहीं लगता है। तो अगर आप ऑनलाइन Kotak Mahindra Bank का मोबाइल बैंकिंग ऐप के through N E F T, R T G S या I am P S करेंगे तो कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा, लेकिन आप ब्रांच जाके ये सब पेमेंट करेंगे तो आपको कुछ चार्जेस देना होगा। Then इस अकाउंट का एनुअल फीस भी नील है, तो अकाउंट का कोई भी एनुअल फीस नहीं है। Then physical Debit Card का चार्जेस दो सौ निन्यानवे रुपये हैं। दोस्तों, eight one one zero balance saving account में फिजिकल Debit Card मिलता है, साथ ही आपको वर्चुअल Debit Card भी मिलेगा। तो इस अकाउंट पे ड्रीम डिफरेंट Debit Card मिलेगा, ये वाला Debit Card आपको मिलेगा अकाउंट ओपन करने के बाद, जिसका इशू चार्जेस है दो सौ निन्यानवे रुपये एंड एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस भी दो सौ निन्यानवे रुपये हैं। ये चार्जेस अठारह परसेंट जी एस टी मिला के है, यानी अठारह परसेंट जी एस टी मिला के टोटल चार्जेस दो सौ निन्यानवे रुपये हैं। एक्स्ट्रा जी एस टी आपको देने की कोई ज़रूरत नहीं है। अकाउंट ओपन करने के बाद ये चार्जेस आपको देना होगा। Then हर साल आपको भी दो सौ निन्यानवे रुपये चार्जेस देना होगा। अकाउंट ओपन करने के कुछ दिन बाद आपको दो सौ निन्यानवे रुपये आपके अकाउंट से डेबिट होगा। अकाउंट ओपन करने के दस या पंद्रह दिन के अंदर आपको ये Debit Card मिल जाएगा। दोस्तों, Kotak Mahindra bank mobile banking app में आपको वर्चुअल Debit Card मिलता है, साथ ही आपको बैंक की तरफ से फिजिकल Debit Card भी मिलता है, जिसके थ्रू आप एटीएम से मनी विड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपको फिजिकल Debit Card नहीं चाहिए, यानी आपके पास दूसरे बैंक का कोई भी फिजिकल Debit Card है एंड इस बैंक का आपको फिजिकल Debit Card नहीं चाहिए, तो आप वीडियो के के टाइम आप बैंक रिप्रेजेंटेटिव को बोल सकते हैं कि मुझे फिजिकल Debit Card नहीं चाहिए, तो मेरे अकाउंट पे Debit Card को इशू मत कीजिए, तो आपके अकाउंट पे फिजिकल Debit Card इशू नहीं होगा। अगर आप अपनी तरफ से नहीं बोलेंगे तो ऑटोमेटिक आपके अकाउंट पे फिजिकल Debit Card इशू हो जाएगा एंड अकाउंट ओपन करने के कुछ दिन बाद आपके घर पे भी डिलीवरी हो जाएगा ये कार्ड।
देन यहाँ पे आपको अगर आप इमेज Debit Card लेंगे तो यहाँ पे वन टाइम आपको दो सौ पैंतीस रुपये देना होगा एंड एनुअली दो सौ निन्यानवे रुपये देना होगा। ये एक अलग Debit Card है। तो ईएमआई वाला Debit Card आप लेंगे तो वन टाइम आपको दो सौ पैंतीस रुपये देना होगा, देन एनुअली दो सौ निन्यानवे रुपये आपको देना होगा। देन इसका Debit Card का रिप्लेसमेंट फीस दो सौ निन्यानवे रुपये है, यानी कार्ड कहीं खो गया एंड अगर आप फिर से री इशू करेंगे तो आपको दो सौ निन्यानवे रुपये देना होगा। देन यहाँ पे foreign foreign exchange markup fees भी थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है, जो कि सभी अकाउंट पे होता है। देन इस अकाउंट पे आपको अनलिमिटेड ट्रांजेक्शन करने का फैसिलिटी मिलेगा एंड अनलिमिटेड डिपॉजिट भी कर सकते हैं। ये एक फुल के वाई सी वाला रेगुलर Saving account है। उसके बाद आपको इस अकाउंट पे ड्रीम डिफरेंट क्रेडिट कार्ड भी मिलेगा। विदाउट एनी इनकम प्रूफ और सिबिल स्कोर आपको क्रेडिट कार्ड मिलेगा। दोस्तों ये रहा Kotak Mahindra Bank eight one one zero balance saving account के बारे में एंड इसके चार्जेस के बारे में। एंड दोस्तों Kotak Mahindra Bank का Cheque Book charges का वीडियो नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, तो अगर आप Kotak Mahindra Bank का चेकबुक चाहिए तो ये वाला वीडियो को देखिए, क्या क्या चार्जेस लगता है डिटेल्स में है। तो ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट पे बताइए एंड अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you for watching.